क्या हाल है मुंबई की जनता? My name is Shaurya, show है लवकर मुंबई। आज काफ़ी लकी दिन है मेरे लिए, फैन बॉय मोमेंट मेरे लिए। मेरे साथ पद्मश्री kailash kher जी हैं, प्रणय जी है एंड अंधेरी ईस्ट से अंधेरी वेस्ट आया हूँ मैं। एक घंटे की ट्रैफिक थी बट सो वर्थ इट, क्योंकि kailash kher जी और प्रणय जी का 10 मिनट 12 मिनट भी मिल जाए बहुत कुछ, बहुत अच्छी बात है। सर मैं आपको सबसे पहले एक बात बताना चाहता हूँ, इन लोग जानते हैं मैं अपने शो में, अपने स्टूडियो में हर रोज़ फुल वॉल्यूम करके तौबा तौबा चलाता हूँ सबसे पहले आते साथ, बिकॉज उस गाने की वाइब भी इतनी अच्छी है और इतना सारा म्यूजिक सर आपने हमें दिया है, उसके लिए thank you so much sir.
जी। Thank you. तौबा तौबा के लिए शौर्य मैं बताना चाहता हूँ, तौबा तौबा is a cycle of life basically.
Exact जी जी
तो आपको, आप किसी भी फील्ड में रहें, आप इंसान बने, आप हैवान बने, जो भी आपका मन है वो आपको जो भी आप बनना चाहते हो वो पूरा सिखा देता है।
जी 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 बिल्कुल सही में उसका उसका वीडियो ही पूरा मतलब बिल्कुल जैसे इकोसिस्टम का होता है ना, ऐसा वो ये इसको इससे प्यार,
<laughs> एक्चुअली वही उसमें एक, एक स्टोरी है लर्निंग की, इकोसिस्टम <laughs> कि भैया भैया जो बोओगे वो पाओगे। <laughs> वो ऐसा है,
हम्म
बिल्कुल।
जिसके पीछे पड़ोगे वो तुमसे भागेगा। <laughs>
और सर क्या फील है सर उसका, अभी भी इतना रेलेवेंट इतने सालों बाद, मतलब अभी रील्स में भी सर आपने नोटिस किया कि नहीं पता नहीं, वापस ट्रेंड कर रहा है तौबा तौबा
हम्म
जी जी करेगा, जी करेगा।
अभी कर रहा है।
<laughs>
Yes yes या
Okay Pranay, I want ask you, आपने काम किया हो तैयार, ओ my God 2 is doing so much amazingly well, है ना?
या या
और वो भी एक ऐसी मूवी के साथ आई, गदर 2 के साथ आई। अब गदर भी परफॉर्म कर रही है, ओ माय गॉड 2 भी परफॉर्म कर रही है।
I know या
How was the experience with you know working with sir?
ji ji. So Kailash ji के साथ this is the first time मैंने पहली बार uh, काम किया।
Hmm हम्म
तो as a very you know junior like you know composer with you know calling Kailash ji and saying कि सर मेरा गाना गाना इतने बड़े सिंगर को, तो I was a little nervous कि सामने वाला इंसान कैसे रिएक्ट करता है और रिकॉर्ड करने में you know how is it the experience and everything.
हम्म
But जब मैं मिला इनको तो पहले तो the first thing you will notice कि इतने हम्बल है और ज़रा भी ऐसे नहीं कि मैं ये हूँ, आप यू नो नए हो या आप uh, मेरे से ज़्यादा एक्सपीरियंस, ज़रा भी ऐसा कुछ भी नहीं।
हम्म हम्म करेक्ट
उनका था कि गाना क्या है, आप गाना बताइए। पहले मिले, सबका नाम पूछा कि क्या है, he made me feel comfortable.
हम्म
फिर उन्होंने गाना सुना, गाना अच्छा लगा। मैंने सर को पहले पूछा सर स्केल, तो <laughs> सर की तो आपको अगर गाने सुने हैं तो स्केल की तो कोई बात ही नहीं, कौन सी ऊँची नोट कैलाश पर्वत के ऊपर ही वाली नोट्स होती है।
बहुत अच्छी। <laughs>
तो सर वाज लाइक नहीं नहीं ज़रा भी नहीं, this let's just record this.
हाँ
तो ही made me feel very comfortable और टेक्स में कंजूसी नहीं, एकदम मतलब दरिया दिल जैसे वो है, टेक्स लेते जाओ आप।
हाँ हम्म
बेसिकली क्या है कि when we are recording we want some variations, बट पहले एज अ कंपोजर हमने कुछ बनाया होता है तो हमको वो चाहिए होता है कि sir you know if you can sing this, You know ये जो पर्टिकुलर लाइन है इस तरह के से आप अगर गा सके तो वो करते थे वो, ठीक है प्रणय तुम भी खुश रहो, <laughs> तुम्हारा जो ट्यून है तुम गाओ।
करेक्ट। hmm. हम्म।
उसके बाद he will give me variations, और ऐसे ऐसे वेरिएशंस है जो हमने बहुत सारे रिटेन किए हैं, जो हमारा स्क्रैच था और इस लेवल पे स्क्रैच था, इस लेवल के ऊपर हो गया है जो फाइनल जो आप जो सुन रहे हो।
wow. ओ। ये। हाँ।
So it was just, just amazing to work with.
हम्म, हम्म, हम्म।
And अब मुझे और ऐसे हो रहा है कि और बनाऊं मैं ताकि मेरे को मौका मिले सर के साथ काम करने के लिए।
बिल्कुल, हम लोग भी वेट कर रहे हैं। एक, एक इतना चार्ट बस्टर गाना है।
जी।
और एक और बात मैं बोलना चाहूंगा कैलाश सर के बारे में, a man with zero haters. मतलब हेटर्स में मैंने नहीं देखे कैलाश सर जी के कोई हेटर होगी, क्योंकि और, और एक और बात मैं बोलना चाहूंगा, एक्टर्स बदल जाते हैं सीक्वल में, बट कैलाश सर नहीं बदलते।
या नहीं नहीं जरा भी नहीं।
अब आप देख लो, ओ my God 1 में गाना 2 में भी है, बाहुबली 1 में गाना 2 में भी है, एक्टर्स बदलते हैं, सर नहीं बदलते। ये मैंने नोटिस की है सर चीज आपके बारे में।
आप हंसोगे, शुरू के दिनों में साहब हमारी आवाज़ को रिजेक्ट जब किया तो ये बोल के किया था रिकॉर्ड कंपनीज ने, क्योंकि हम तो यहाँ एल्बम बनाने आए थे, 2002 की बात है।
हम्म।
तो जब किसी से मिले रिकॉर्ड कंपनी के जो भी आड़े टेढ़े होते हैं, कान छिदे हुए हैं, ये छिदा हुआ है, वो छिदा हुआ है, सब चीज़ों से, और टैटू पता नहीं कहाँ कहाँ बने होते हैं, और वो एमबीए करके उस वक्त मंदे ज़माने में आए होंगे बेचारे नाइन्टीज़ में, तो उस वक्त उनकी नॉलेज के अकॉर्डिंगली हम लोगों की वॉइस हीरो टाइप की नहीं है।
जी, जी। हाँ, हाँ, हाँ। हम्म। हाँ, हाँ। अच्छा।
That was the reason for rejection.
Hmm.
तो वो रिजेक्ट जब हुआ तो मैं सोच रहा था भगवान आपने वॉइस भी दिया और हीरो टाइप नहीं दिया, सही मजाक करते हो बाबा आप भी।
हम्म।
तो बाबा ने सुन ली मेरे महादेव ने।
हम्म।
तो जो पहला गाना हमने गाया फिल्म का, अल्लाह के बंदे, वो हमको ना ही-, हीरो पता ना कुछ पता, वो गाना जब गा के हम आ गए तो डायरेक्टर साहब का फोन आया कि मैं शशांक घोष बोल रहा हूँ, वैसा भी होता है पार्ट 2 फिल्म का डायरेक्टर, मुझे आपसे मिलना है और ये गाना आपने क्या गाया है, आप कौन हैं क्या हैं, मुझे आके आप मिलो, मैं आपके ऊपर ये गाना फीचर करने वाला हूँ।
जी, जी। हम्म। हम्म। वाओ।
तो उस वक्त जिस बात के लिए भगवान ने एक बार झटका दिया था 2-3 साल पहले कि हीरो टाइप का वॉइस नहीं है, अब वॉइस भी हम, हम पर ही फीचर हो रहा है।
जी।
मतलब हम जितने भी गाने शुरू में हमने गाए, मंगल पांडे का, स्वदेश का भी हम लोग करने वाले थे, स्वदेश के लिए भी हमको ये लुक चेक करने के लिए, लुक टेस्ट के लिए बुलाया था आशुतोष गोवारिकर के ऑफिस में, लेकिन हम बहुत छोटे साधु लग रहे थे, तो तब शायद वो उनका वो जचा नहीं।
हाँ। जी। हम्म। हम्म। हम्म, हम्म। अच्छा।
फिर मकरंद देशपांडे जी आए थे उसके लिए।
ओके। सर मैं आपको बताऊं आपकी वॉइस हीरो वाली क्यों नहीं है? क्योंकि आपकी वॉइस सुपर हीरो वाली है।
क्या बात है।
बाहुबली सुपर हीरो है ना सर, तो सुपर हीरो वॉइस है।
जी।
एंड सर मैं आपसे पूछना चाहता हूँ, कॉन्सर्ट्स में जब, जब आप परफॉर्म करते हैं, कभी ऐसा कोई क्रेजी मोमेंट हुआ आपके साथ? मतलब कोई एक आपको जो अभी ऐसे याद हो कि पब्लिक पागल हो गई है, ऐसा कुछ?
बहुत बार हुआ है। तो देखिए, कुछ ही दिन पहले हमारी गाड़ी के ऊपर बहुत सारे लोग चढ़ गए, गाड़ी के ऊपर, चलती हुई गाड़ी पर, क्योंकि धीरे धीरे निकलते हैं ना क्राउड से, जब क्राउड इतनी अथाह होती है तो हम दो तीन चीज़ों से, क्योंकि लोग वीडियो भी बना रहे होते हैं गाड़ी में बैठे हुए के भी, ऊपर से हमें ये भी ध्यान रखना यार किसी को चोट ना लग जाए, तो हम अपने ड्राइवर को भी एक्साइट होने से रोक रहे हैं कि भाई तू एक्साइट मत होना, बाहर का माहौल थोड़ा आउट ऑफ बजट जा रहा है, तो तू लेकिन बजट में रहना, क्योंकि कभी-कभी हमारे ड्राइवर भी एक्साइट हो जाते हैं कि अभी दौड़ाता हूँ, <laughs> अब उनका नहीं तू दौड़ाएगा तो कोई दौड़ जाएगा, तो वैसी वाली सिचुएशन हुई।
अच्छा। ओके। हम्म। हाँ। जी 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 जी। सही। हम्म। हम्म हाँ। बिल्कुल। हम्म हम्म हाँ। <laughs> अरे यार सही बात। हम्म।
फिर एक बार स्टेज पे एक बंदा आके पहले पैर छुए और अचानक एकदम ऐसा टाइट <laughs> जप्पी पाने लगा, तो उसने दारू पी रखी थी, लेकिन ठीक है, ऐसे कुछ मोमेंट्स होते हैं एक्साइटमेंट के जो पगला जाते हैं लोग।
अच्छा हाँ। हाँ। सर क्योंकि इतने साल से मतलब रेलेवेंट होना जो एक चीज होती है, कोई आदमी मतलब एक दो साल बाद रेलेवेंट नहीं रहता, बट इतने साल से अगर कोई इंसान रेलेवेंट है तो चाहने वाले भी उतने ही बढ़ जाते हैं।
या
जी
एंड ये हर महादेव की ब्लेसिंग्स है।
या या
बिल्कुल, ये जिम्मेदारी तो आती है जब आप सत्कार के पात्र होते हैं तो आपके ऊपर उत्तरदायित्व आता है जी।
बिल्कुल बिल्कुल।
आप जैसे ही एक्सेप्टेड होंगे दुनिया में तो आपका मतलब any award you get you become more responsible, ऐसा होता है जी।
बिल्कुल बिल्कुल। जी सर।
पद्मश्री हमको 2017 में मिला था, हमको पता भी नहीं था ये क्या होता है, तो वो जब मिला तो अचानक समझ आया, अरे यार इतने बड़े बड़े लोगों को मिलता, कईयों को तो मरने के बाद मिलता है, <laughs>
हम्म। अरे हाउ <laughs>
जी।
उनका हमको जिंदा में, और वो भी अभी अभी तो करियर के बारह ही साल हुए हैं, तो बहुत मज़ा आया।
अरे हाउ
और धीरे धीरे फिर you know you intend to be more responsible.
बहुत how cute. Sir deserving है तो मिलेगा ही सर, बिल्कुल।
Ishwar sir.
मैं आपसे पूछना चाहता हूँ प्रणय जी, अ, आपने आपका करियर जो है बहुत पहले स्टार्ट हो गया
जी 2009 से मेरा पहला गाना था रास रास टू में।
है ना? हाँ, कैसा ये राज है, कैसा ये राज है आपका गाना आया था, और वो भी काफी अमेजिंग गाना है, है ना?
कैसा ये राज है? या या जी। वो भी चला था। जी जी जी।
उसके बाद रागिनी एमएमएस में आपने म्यूजिक दिया है ना?
रागी एन टू में भी आया था यस वहाँ पे भी।
उसके बाद बागी, बागी में तो हाँ वन टू थ्री वही सेम सब में।
बागी। बागी वन टू थ्री। जी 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 गेट रेडी टू फाइट जो
तो अभी मैं आपसे जानना चाहता हूँ how has the journey been, मतलब 2009 से अभी 14 साल आपको भी ऑलमोस्ट हो गए, what do you want to say to the people, इतना प्यार आपको मिला है।
यस। जी जी जी। Sir first of all thank you कि मुझे ऐसा लगता था कि मैं गिटार बजाता हूँ अपने बेडरूम में और वो गाना लोगों तक पहुँचता है।
हम्म, हम्म।
वो गाना हमको भी नहीं पता है कि वो गाना क्या बन जाता है।
हाँ।
वो वी ऑल्सो don't know. जब लोग मैसेज करते हैं, मिलते हैं, तब ऐसा लगता है कि वो ये गाना कहाँ कहाँ पहुँच गया है और कितने लोगों को टच किया। काफ़ी लोग बोलते हैं मैं बिकॉज अभी ये तो 2009 में रिलीज़ हुआ था कैसा ये राज है, लोग मैसेज करते हैं कहाँ कहाँ से, गुवाहाटी से, और वो कि अब मैं जब कॉलेज में था तो मैं ये पढ़ता, गाना सुनता था, सुनते सुनते पढ़ता था, and today I am an engineer और व्हाट एवर।
हम्म। हाँ। हम्म, हम्म,
तो मैंने तो नहीं पढ़ाई की इतनी <laughs> तो किसी और को पढ़ने का मौका मिल गया।
हाँ।
But the it's just great that लोग पीपल कीप अप्रिशिएटिंग एंड हम एज एन आर्टिस्ट हमको क्या चाहिए कि हम जो एक आर्ट बना रहे हैं वो सबसे पहले तो ऊपर वाले से आया है, तो ऊपर वाले को समर्पित।
हम्म। बिल्कुल।
So the first thing is that we you know the source is, जैसे कैलाश जी ने भी पहले भी बताया था कि we are just the medium, तो आता तो ऊपर से, तो वी फील कि ये एक गिफ्ट है जो हम वी आर थ्रू हम थ्रू अस ऑडियंस तक पहुंच रहा है ये।
हम्म। हम्म। हम्म।
And it is great honour कि ऊपर वाले ने हमें चुना to create these melodies and to create these songs ताकि लोग तक म्यूजिक पहुंच सके।
बिल्कुल।
So it's just thankful that मैं कर पाता हूँ और ये म्यूजिक एज अ करियर लेना और निभाना बहुत ही चैलेंजिंग है।
हम्म। हम्म।
तो I without audience support it doesn't happen and I am really thankful कि अब तक हम हैं।
बिल्कुल।
And today finally I got the chance to work. मेरा पहला गाना भी के के ने गाया था और अभी जो सर है वो भी
लवली। ओ। हाँ, के के।
के के शॉर्ट
kailash kher जी है।
हाँ हाँ।
फॉर्म में के के बनता है सर।
जी जी
वेरी वेल सेड। सबसे ज्यादा जरूरी होता है ग्रेटफुल रहना, मतलब जो भी चीजें मिली हो उसको थैंकिंग गॉड बहुत जरूरी होता है।
जी जी। Because sir the reason is कि it's not when you realise कि it's not come from you, आपके आपने नहीं बनाया है। जब ये रियलाइजेशन आ जाएगा आपको तब आप अपने आप ग्रेटफुल ही होंगे, क्योंकि आपको पता है कि ये आपने नहीं बनाया है, ये ऊपर वाले ने ही दिया है।
हम्म। हम्म हम्म। हम्म। हाँ।
So then you start feeling grateful के बस कृपा है, कृपा है आपकी। And you are you keep getting, कभी कभी नींद में ट्यून्स आ जाती है, कभी कभी डेडलाइंस होती है और ट्यून्स आ जाती है, एंड यू नो आप you surprise yourself also कि यार ये मैं कैसे कैसे बनाई, तो समझ में आ जाता है कि ये मैं नहीं हूँ, ये कुछ this is some spiritual intervention that is there.
हाँ। अमेजिंग। बहुत बहुत सही। सर मैं आपसे पूछना चाहता हूँ, ओ माय गॉड वन में भी आपका जो गाना था वो तो मतलब मैं तो नहीं हूँ भगवान इंसानों में, वो मतलब अभी बीच में एक ट्रेंड आया था सर, वो आपको बताता हूँ, आपने पता नहीं देखा नहीं रील में, जैसे मैं ऑटो में हूँ और सत्तर, सेवेंटी, सिक्सटी एट हुआ है और मैं सत्तर दे दिया और दो रुपए नहीं लिया, तो मैं चल रहा हूँ और पीछे बज रहा है मैं तो नहीं हूँ इंसानों में, मतलब वैसा वाला।
Yeah.
और उसके बाद ओ माय गॉड टू में हो तैयार आया सर, तो इसके बारे में थोड़ा बताइए सर, कैसा लगा आपको गाना एंड, uh, आपके पास आया तो आपने क्या तुरंत हाँ बोल दिया या क्या हुआ था?
जी, ये गाना जब आया था तो इसमें एक शब्द था, भोले हो तैयार।
हम्म।
तो हमने उनको एक सुझाव दिया कि यहाँ से भोले हटा दीजिए, क्योंकि भोले को ना हम आवाहन कर सकते कि हो तैयार और ना हम इस तरह से बता सकते।
जी। हाँ।
तो यहाँ पर भोले हटा देंगे, भले संबोधन मनुष्यों के लिए हो, लेकिन क्योंकि शब्द भोले आ रहा है तो इसको नमस्ते कीजिए।
हम्म। जी। हाँ। बिल्कुल।
और क्योंकि इसकी फीलिंग थोड़ी अलग टाइप की है तो यहाँ यारा कर दो, तो यारा हो तैयार।
ग्यारह होते यार।
तो वो प्रणय ने और डायरेक्टर साहब ने, अमित राय जी ने स्वीकृत किया हमारा सुझाव, और उसके बाद हम लोगों ने गाया।
हम्म। हम्म। बहुत सही। हम्म।
तो ये गाना इसलिए थोड़ा सा अलग है पिछले वाले गाने से, क्योंकि वो जो गाना है वो भगवान के बारे में है और ये गाना भगवान की राह के बारे में है, क्योंकि इसको कह सकते हैं मोटिवेशनल है थोड़ा।
हम्म। करेक्ट हाँ। हम्म हम्म।
जब आप थोड़ा पैसिमिस्टिक हो जाएं तो ये आपको एक उदासीनता से बाहर लेकर आएगा, ये ऐसा गाना है।
बिल्कुल। सही बात। जी जी जी।
तो इस तरह से जो प्रोत्साहन देने वाले और उत्साहवर्धक गाने होते हैं उनमें ये गाना भी एक है।
हम्म। बिल्कुल बिल्कुल।
अल्लाह के बंदे भी ऐसा ही था, ओ
हाँ।
जी जी।
सिकंदर भी ऐसा ही था।
हाँ।
तो हमारे कुछ गाने उस तरह के होते हैं, कुछ रोमांटिक होते हैं, कुछ उदास के होते हैं, कैसी है ये उदासी छाई, तो वो एक अलग अलग मूड को डिपिक्ट करते हुए हमारे गाने होते हैं जो फिल्मों के होते हैं।
हाँ। हम्म। हम्म। बिल्कुल।
बाकी जो हमारे होते हैं वो स्पिरिचुअल भी, श्रृंगार रस में भी थोड़ा स्पिरिचुअल होता है और स्पिरिचुअल में भी थोड़ा श्रृंगार होता है, तो हमारा वैसा होता है।
हम्म। हम्म। हाँ। सर एक और मोटिवेशनल गाना है आपका आज फटे चक लेंदे
हाँ, वो
ओहो हो।
वो भी क्या गाना है सर?
वो भी हमने वो वो गाने आ, कुछ ऐसे हैं शौर्य जो हम ही लिखते हैं,
My God.
हम्म।
हम ही कंपोज करते हैं और उनका तरीका थोड़ा अलग है।
हम्म।
और इसीलिए हमने वो गाया था कि नहीं तीर तलवार नहीं गोली, तू खुद है तेरी फौज तू ही टोली, तारों को पकड़ लेन दे, तेज धारों को जकड़ लेन दे, आज फट्टे चक लेन दे,
हम्म। वाह वाह।
वाह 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 वाह।
गूज़ बम्प्स गूज़ बम्प्स
हो हो चक लैन दे, हाँ चक लैन दे, सूरज को तक लैन दे। सूरज को तकना आसान नहीं होता, बहुत कम लोग हैं जो ऐसे सूरज के सामने आंखें गाड़ सकें, क्योंकि बाद में उनको सूरज गाड़ देता है।
हाँ। हाँ। तकलीफ। हाँ हाँ हाँ।
<laughs> लेकिन कभी कभी हमारी साइड में, दिल्ली साइड में हैं कुछ कूड़ मगज जो करते हैं इस तरह की हरकतें।
हाँ। हाँ। कूट बगज। What a beautiful insight कितनी अच्छी अच्छी बातें सुनने को मिली। सर मैं आपसे आज कैमरा में एक चीज पूछना चाहता हूँ जब आपके स्ट्रगलिंग डेज थे और उस दिन उस टाइम से अभी जब आप यहाँ पे पद्मश्री आपको मिल चुका है वो जो kailash kher जी थे उनको आप क्या बोलना चाहोगे आज जो आप बैठे यहाँ पे इतना कुछ अचीव करने के बाद मतलब उन, उन उस टाइम के अपने your self को क्या बोलना चाहेंगे आप?
जी, उस वक्त के कैलाश भी और आज के भी कैलाश वही हैं एक्चुअली।
सेम है।
हाँ, उतनी ही मस्ती, उतनी ही ठिठोली अंदर छुपी है, उतना ही अल्हड़पन छुपा है, उतना ही मस्तानापन छुपा है, उतना ही दीवानापन छुपा है, कुछ भी नहीं बदला।
हाँ। हम्म। हम्म।
बस एक चीज बदली है <clears throat> कि बहुत सारे ऐसे कर्म जो हम तब कर लेते थे वो अब नहीं कर पाते, क्योंकि अब 24 घंटे कुछ आदर आदर आदर, इतना ज्यादा सत्कार है कि <laughs> कभी कभी हंसी आती है।
हम्म। हाँ। <laughs>
और कभी कभी ज्यादा लोग जैसे मिलते हैं तो बहुत इस तरह की दुनिया बदल गई है अब।
क्या बात है। हम्म।
How are you? <laughs> Kailash ji how are you. <laughs> तो हम बोलते हैं कि किसी दिन बता दूंगा बेटा तुझे सच में कैसा हूँ। बहुत how are you बोल रहा है तू।
अरे अमेजिंग अमेजिंग।
सर
प्रणय सर, आप कैमरा में देख के बताइए, इतना प्यार जो आपके गाने को मिला है, आप दोनों के गाने को, पब्लिक को आप क्या बोलना चाहेंगे इसके लिए?
जी,
What is the message you want to give to the people out there who have loved so much, अभी पूरी जर्नी को जितना प्यार दिया गया है?
या तो आ, पहले तो एज I said कि thank you कि सबको गाना अच्छा लगा, फिल्म अच्छी लगी। हमारे लिए ये इम्पोर्टेंट था कि हमारी फिल्म लोगों तक पहुँचे, वेरी इंपॉर्टेंट मैसेज है इस फिल्म में। तो पहले तो हम लोग बहुत थैंकफुल है कि लोगों ने एक्सेप्ट किया और इंडियन ऑडियंस एक्सेप्ट करती है। आपने, हमने जो बनाया भी है वो रिस्पेक्ट से बनाया है, कोई किसी किसी भी रिलीजन को या किसी को डिसरिस्पेक्ट नहीं किया, क्योंकि हम खुद हमारे साथ जो बैठे भी हैं, हम कैलाश जी है, हमारे डायरेक्टर हैं, दे आर ऑल, हम लोग सब वी आर ऑल भक्त इन अ वे आप बोल सकते हैं। तो ये आपने जो एक्सेप्ट किया है वो हमारे लिए बहुत बड़ी बात है कि आपने एक्सेप्ट किया इस टॉपिक को, इस फिल्म को और इस गाने को। मेरे लिए बहुत बड़ी बात है, कैलाश जी के लिए कि मेरे, Kailash ji I know that he has sung so many you know songs, और मेरे लिए बहुत बड़ी बात है कि कैलाश जी के साथ मेरा नाम कहीं जुड़ गया फॉर एवर, कि एक बार प्रणय के साथ कैलाश जी का भी नाम आ गया, तो for me that's a very big thing.
जी अब मैं आपको शौर्य एक बात बताता हूँ, ये हमारा फील्ड कैसा है, हमारी जो फिल्म की दुनिया है, संगीत की दुनिया है, कितने हम्बल लोग पाए जाते हैं यहाँ।
जी सर। बहुत।
ये लगभग हमारे पैरेलल के ही हैं साहब, ना कोई हम सीनियर हैं ना ये जूनियर हैं, एकदम पैरेलल है चल रहे हैं।
हम्म। हाँ।
लगभग हमारा 2006 में कैलासा आया और इनका ये भी तब भी
हम्म।
2009
तब तब से ही हैं साहब, और साहब की फिल्म जो है वो 2009 में आई।
हम्म, हम्म, नाइन में, नाइन में।
मतलब हम पैरेलली खड़े हैं उसी वक्त से, किसी का सामान पहले बिक गया, किसी का थोड़ा देर में बिका, दुकान सबकी साथ में खुली है।
हाँ। क्या बात है।
लेकिन प्यार देखिए, अपनापन देखिए, सत्कार देखिए, आदर का भाव देखिए हमारे क्षेत्र में कितना होता है कि इनको लग रहा है हम पता नहीं कौन से प्लेनेट से क्या चीज आई हैं, जबकि
हम्म। हाँ। सर आप हो। <laughs>
नहीं
साहब हम एकदम पैरेलल हैं, हम कलीग हैं साहब।
सर, सर बट टैलेंट का सी एज से या एक्सपीरियंस से लेना देना नहीं होता है।
कलीग तो है सर, बट
टैलेंट कोई हमारे से छोटा भी हो या बड़ा भी हो, लेकिन आप टैलेंट में जो है वो, और हमको सबको पता ही है, बिकॉज मुझे पता है कि वो मेरे लिए तो लाइव एग्जाम्पल ये था कि जब ये गाना हमने स्क्रैच किया था <laughs> जो और जो फाइनल बना, जो लोगों को ऑब्वियसली नहीं पता होगा, लेकिन मुझे पता है, डायरेक्टर को पता है, हमारी टीम को पता है कि कहाँ से कहाँ गाना पहुँचा है।
हाँ। हम्म, हम्म।
तो हमारे लिए, और ऑल्सो मैंने जब कैलाश जी को पहली बार मैं मिला था, I said sir मैं जब कॉलेज में था तो uh, बस तभी CDs were on their way out, तभी सीडीज लोग uh, तो मेरी पॉकेट मनी होती थी जिसमें मैं गिटार फीस भरता था उससे, ठीक है।
क्या? हाँ। हाँ, हाँ। हम्म।
और तभी सोनी पे आया था ये तेरी दीवानी एल्बम एंड मुझे ये भी याद है हंड्रेड एंड सेवेंटी फाइव रुपीज़ की वो सीडी थी।
जी जी जी। हाँ।
जी इनको कीमत भी याद है।
क्योंकि मुझे याद है क्योंकि प्लेनेट एम उस टाइम के वो सब स्टोर्स होते थे अब शायद लोगों को पता नहीं होगा स्ट्रीमिंग के ज़माने में लोगों को पता नहीं लेकिन वो आर्ट
हाँ हाँ हाँ।
पता होगा सर, पता सबको होता है, गूगल सब करके रखते हैं।
वर्क जी गूगल तो वो वो सीडी हाथ में लेना वो आर्ट वर्क देखना तेरी दीवानी और पूरे सब
सर वो हाँ।
और वो पढ़ना सर, इनले
गाने पढ़ना।
हाँ हाँ।
इनले पे पढ़ना यार, who is the sound engineer, oh who did this backing यार, बैकिंग तो बड़े कमाल के, जो
ओ हो हो। हाँ। बहुत बहुत।
बहुत जी जी।
म्यूजिक इंथ्यूजियास्ट्स हैं उनको तो पता लगता है ना
हाँ।
जी।
हाँ हाँ हाँ।
बेस किसने बजाया, ओ और कार्ल पीटर ने, no wonder man the legend.
किसने बजाया? हाँ हाँ हाँ।
ये सब चीजें जो हैं वो म्यूजिक के जो लोग हैं चाहक।
ये सब। और उस टाइम पे जैसे स्टूडेंट था तो हमारा सब राशन होता है कि किस चीज़ पे खर्चा करना किस पे नहीं करना है।
हाँ हाँ। हाँ
ठीक है मतलब जब जो पॉकेट मनी मिलती थी वो गिटार की फ़ीस क्योंकि म्यूज़िक सीखना था और मैं थोड़ा बहुत सिखाता भी था गिटार ताकि you know मैं और भी इंडियन क्लासिकल भी सीख सकूँ।
हाँ हाँ हाँ।
तो ये जो सीडी थी I said यार तभी you could try and listen पहले आप गाना सुनते थे और आपको तभी जब वीडियो भी नहीं आया था तभी उसका तो वो गाना सुना और मैंने बोला यार ये तो ये नेक्स्ट मंथ बाकी कुछ जो भी करना है वो कर लूँगा सर को बोल लूँगा सर फ़ीस मैं आपको बाद में देता हूँ ये वाली मेरे को सीडी लेनी है।
हम्म। हम्म। हाँ। अरे क्या बात।
तो मैंने मैंने कैलाश जी को पहली बार जब बात की थी मैंने बताया था उनको।
हम्म। ये hmm.
So so for me for me that उस टाइम का प्रणय याद आता है कि मैं उनके साथ आज काम कर रहा हूँ तो मेरे लिए वो बड़ी बात है।
हाँ। व्हाट ब्यूटीफुल इनसाइट्स तो मतलब हम जो मिलेनियल है ना, हम वो हमने सब देखा है सर।
जी।
मतलब हमने सबसे पहले कैसेट देखे, फिर हमने सीडी देखी, फिर हमने डीवीडी, फिर songs dot P K, M P three skull, वहाँ से इलीगली डाउनलोड किया।
हाँ। जी जी जी।
अभी एक एक सेकंड में सब आ जाता है। तो हमने सब देखा है।
जी जी।
सॉन्ग्स डॉट पी के याद है सर?
हाँ याद है।
वहाँ से। और सर एक और चीज आपको बताऊंगा, मैं मजाक नहीं कर रहा हूँ, आप बैठे इसलिए नहीं बोल रहा। एक टाइम था टीवी में ना एक जगह फोन करो और नंबर वंबर दबाओ तो, तो सर वहां मैं तौबा तौबा का तो तब से ही फैन हूँ मैं, अभी भी हूँ, तब से हूँ।
हाँ। हाँ हाँ हाँ। हाँ।
तो बहुत ही मतलब व्हाट अ ब्यूटीफुल इनसाइट, इतना बढ़िया इंटरव्यू इतने दिन बाद लेने को मिला पद्मश्री kailash kher जी एंड uh, मेरे साथ प्रणय है, मजा आ गया। Thank you so much sir for letting me interview you guys.
Thank you Shaurya.
Thank you.